हेलो दोस्तों, आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है जादूई दो खिड़कियों की तो चलिए दोस्ता देखते हैं जादूई दो खिड़कियों की कहानी बहुत समय पहले की बात हैं किसी गाउ में निशा नाम की एक लड़की रहती थी निशा मटके बना कर बिचती थी एक दिन निशा अपने सर पर धेर सारे मटके लेकर बाजार की और जा रही थी के तबी रास्ते में उसे एक बूड़ी औरत मिलती है सुनो बेटी ये मटके कितने रुपए के हैं मुझे तीन मटके चाहिए ये मटका सौ रुपे का है मजी ठीक है बेटी लेकिन क्या तुम ये तीनो मटके मेरे घर तक पहुँचा सकती हो घर पहुँचने पर मैं तुमें पैसे दे दूँगी हाँ हाँ क्यों नहीं मैं अभी ये तीनो मटके आपके घर पहुँचा देती हूँ वो भी निशल्क फिर वो बूढ़ी औरत निशा को लेकर अपने घर की और चल देती है थोड़ी देर के बाद वो दोनों एक पुराने घर के सामने पहुंच जाते है निशा तीन मट के जमीन पर रख देती है उसके बाद बूढ़ी औरतों से तीन सौ रुपे दे कर उन तीनों मट कों में पानी भरने लगती है लेकिन तब या चानक मट कों के अंदर जाते ही पानी का रंग लाल हो जाता है अरी ये कैसा जादू है मट के में जाते ही पानी का रंग लाल कैसे हो गया क्या आप कोई जादूगर्नी है? हाँ तुमने बिल्कुल सही पहचाना मैं एक जादूगर्नी हूँ क्या तुम्हें जादू पसंद है? हाँ मुझे जादू बहुत पसंद है बच्पन से ही मैं जादूगर्नी बना चाहती थी अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हें जादू सिखा सकती हूँ तुम कल से मेरे पास जादू सीखना शुरू कर दो ये संकर निशा खुर्श हो जाती है फिर अगले दिन से निशा रोज उस बूड़ी औरत के पाग जादू सीखने जाने लगती है इस तरह कुछ महीन बीच जाते हैं लेकिन फिर एक दिन अचानक उस बूड़ी औरत की तबियत कराब हो जाती है सुनो बेटी लगता है मेरा अंतिम समय आ गया है इसलिए मरने से पहले मैं तुम्हें कुछ देना चाहती हूँ मेरे घर के नीचे एक बड़ा तैखाना है आज से ठीक साथ दिन बाद उसका दर्वाजा खुलेगा उस तैखाने की दीवार पर काली और सफेद रंग की दो जादूई खिड़किया है तुम सफेद रंग की खिड़की खोल कर उसके अंदर रखे सोने किसी के ले लेना लेकिन भूल से भी तुम काले रंग की खिड़की को खोलने की गलती मत करना उस खिड़की में मेरे बेटे के हिस्से की दौलत रखी है इतना कहते ही उस बूड़ी औरत की मृत्यों हो जाती है और तबी उसकी लाश अचानक वहाँ से गाएंब हो जाती है उसके बाद निश्या अपने घर चली जाती है फिर ठीक साथ दिन बाद निश्या वापस जादू गरनी के घर आती है तबी टैखाने का रास्ता अपने आप खुल जाता है निश्या टैखाने के अंदर चली जाती है तबी उसे काली और सफेद रंकी दो जादू इखिडकियां दिखाई देती है निशा सफेद रंगी खिर्की को खोल देती है उसके अंदर सोने के सिकों की एक पोटली रखी थी निशा उस पोटली को निकाल कर खिर्की बन कर देती है जादुगर्नी ने मुझे काली खिर्की खोलने से मना किया था लगता है इसके अंदर बहुत सारा खजाना रखा है जो वो अपने बेटी को जेना चाहती है अगर मैं इस खिड़की को खोल कर सारा खजाना ले लूँ तो मुझे जिन्दगी में कभी काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और मैं अमीर बनकर पूरी जिन्दगी एश कर सकती हूँ इस तरह लालच में आकर निशा काले रंग की खिड़की खोल देती है उसके अंदर धेर सारे सोने किसी के हीरे रखे थे उन हीरों की चमक देख निशा खुश हो जाती है और हाथ बढ़ा कर वो सारे हीरे और सोने किसी के बाहर निकालने लगती है इसके अंदर तो और भी ज्यादा हीरे हैं लेकिन मेरा हाथ वहाँ तक नहीं पहुंच रहा मुझे इसके अंदर जाना होगा इतना कहे कर निशा किड़की के अंदर चली जाती है लेकिन तबी वहाँ एक बिजली चमकती है और किड़की बंद हो जाती है उसके बाद निशा वहाँ से गायब होकर एक वीरान रेगिस्तान में पहुन जाती है अरे नहीं ये क्या हो गया मैं इस उजार रेगिस्तान में कैसे आ गई तबी निशा के सामने उस बूड़ी औरत की आत्मा आ जाती है मैंने तुम्हें काली खिड़की को खोलने से मना किया था लेकिन तुमने लालच में आकर मेरा कहां नहीं माना अब तुम पूरी जिन्दगी इस रेगिस्तान में भटकते रहोगी इतना कहे कर वो उस बूड़ी औरत की आत्मा वहां से गायम हो जाती है अरे नहीं मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी अब मैं क्या करूँ इस तरहा निशा अपनी गलती पर अफसोस करके रोनी लगती है लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी दूसरी तरफ उस बूड़ी औरत के लड़के तैखाने में जाकर काले रंगी खिड़की खोलकर उसके अंदर के सारे हीरे और सोने के सिके लेकर वहां से चले जाती है उधर अपनी लालच के चलते निशा हमेशा के लिए रेगिस्तान में भटक रही थी तो आपने देखा दोस्तों जादूई दोखिड़कियों की कहानी इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है के हमें हमेशा अपने मन पर काबो करके रखना चाहिए और कभी लालच में आकर कोई गलत कदम नहीं उठाना चाहिए अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी होते जरूर लाइक करें और हमारे चानल चोटू टीवी को सब्सक्राइब भी कर लें और हाँ दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताना क्या आपको कहानी कैसी लगी